विश्व की पाँचवी सबसे बड़ी एकॉनोमी भारत जिसे पूरी दुनिया आशा और विश्वास से देखती है माननिय प्रधानमंत्री शरी नरेंद्र मोदीजी के नेत्रित्व में हमारा भारत अमरत काल में पूरी रफ्तार से बढ़ रहा है आगे राजमार्गों का अभूत पूर्व गतिसे निर्मार आज है बढ़ते भारत की नई पहचान पिछले आठ नो वार्षों में पहले के मुकाबले 6 गुनाज ज्यादा निवेश कर भारत 80,000 किलोमीटर से अधिक राजमार्गों का निर्मान कर चुका है इसी दिशा में एक नया अध्याय है 1386 किलोमीटर लंबा दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे एक लाख करोड रुपए से अधिक के निवेश वाला ये एक्सप्रेस वे आधुनिक कनेक्टिविटी, किफायती लॉजिस्टिक्स और इस अफ डूइन बिजनिस को बढ़ावा देने में गेम चेंजर साबित होने वाला है और देश के विकास को अधिक गति देने वाला है ये एक्सप्रेस वे पूरी तरह से स्वदेशी डिजाइन और तकनीक से बन रहा है प्रधान मंत्री जी के पी-म गति शक्ति के वीजन को सशक्त करने के लिए केंद्रिय सडक परिवेहन एवं राजमार मंत्री शिरी नितिन गट करीजी प्रतिबद्ध दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे इस वीजन को और मजबूती देगा एडवांस ट्राफिक मैनेजमेंट सिस्टम से लैस दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे भारत के आठ राजियों और केंद्र शासित प्रदेशों दिल्ली, उत्तरप्रदेश, हर्याना, राजस्थान, मध्यप्रदेश, गुजरात, दादरा और नगर हवेली एवं दमन और दीव और महरास्ट को जोडता है ये एक्सप्रेस वे तेहरा पोर्ट्स, आठ एरपोर्ट्स और आठ मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क को जोडता है पर्यावर और वन्य जीवों को ध्यान में रखते हुए दिल्ली मॉंबई एक्सप्रेस वे एशिया का पहला और दुनिया का दूसरा ऐसा एक्सप्रेस वे है जिसमें तीन एनिमल अंडर पास और साथ ओवर पास का निर्मा हो रहा है साथ ही इस राजमार्ग के किनारे 20 लाख से अधिक पेड़ और पौधे लगाए जाएंगे सस्टेनेबल विकास के प्रति भारत की प्रति बधता का ये प्रति बिम्ब है यातरी सुविधाओं के लिए इस एक्सप्रेस वेपर 94 वेसाइड एमनिटी इस स्थापित की जा रही है जिनमें रेस्टोरेंट, होटेल, पेट्रोल पंप, दुकाने, इलेक्ट्रिक चारजिंग स्टेशन, चाइल्ड केर फैसिलिटी, ड्राइवर रेस्ट एरिया शामिल है देश में पहली बाद किसी एक्सप्रेस वेपर हैलिपेड्स का निर्मार किया जा रहा है जिनका इस्तमाल रेस्क्यू, मेडिकल इमर्जेंसी, ड्रोन ट्रांस्पोर्टेशन और लॉजिस्टिक्स मैनेजमेंट के लिए किया जाएगा इस एक्सप्रेस वेपर स्थानिय कला और कारिगरों को प्रोथ साहित करने के लिए यहां विशेश हार्ट की भी विवस्था की जाएगी जिससे बीस हजार से ज्यादा रोजगार के मौके बनेगी आज का दिन एतिहासिक है क्योंकि दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे के प्रथम चरण का कार्ये पूरा हो गया है माननिय प्रधान मंतरीजी के द्वारा राष्टर को समर्पित 246 किलोमीटर रंबा दिल्ली दौसा लालसोट सैक्षन एक्सप्रेस वे का प्रथम चरण है इससे दिल्ली से फिरोजबुर जिरका, अलवर, बांदिकुई, दौसा और सवाई माधोपुर तक का सफर तेज और आसान हो जाएगा और दिल्ली से जैपुर का सफर केवल सहाड़े तीन घंटों में तै हो सकेगा जिसमें अभी 5-6 घंटे लगते है जैपुर, सरिसका, केलादेवी वाइड लाइफ सेंचुरी और रन थंबोर जैसे परेटन केंद्रों का और विकास होगा यात्रियों और कारोबारियों को सुवीधा होगी स्थानिय किसानों और कारिगरों के लिए आय और रोजगार के नए अवसर बनेंगे छेत्र का सामाजिक और आर्थिक विकास होगा दिल्ली मुंबई एक्स्प्रेस वे की पहुचको और सुगम बनाने के लिए तीन और परियोजनाओं का शिलान्यास हो रहा है जिन में पहला है 2020 करोड रुपे की लागत वाला बांदी कुई से चैपुर जाने वाला 47 किलोमिटर रंभा चार लेन इस पर दूसरा भारत माला परियोजना के अंतरगण अंबाला कोट पुतली छे लेन कॉरिडोर को दिल्ली मुंबई कॉरिडोर से जोड़ने के लिए 3775 करोड रुपे लागत से बनने वाला 86 किलोमिटर लंभा छे लेन इस पर तथा 93 किलोमीचर वाला 150 करोड रुपए की लागत से बनने वाला लाल सोट करोणी खंड का दोलेन पेवड शोल्डर देश की राजधानी और मुंबई महानगर को वल्ड क्लास सडक से जोडने वाला और दूरियों को समेटने वाला दिल्ली मुंबई एक्सपेस वे विकास की नई धमनी बन कर उभरेगा और अमरित काल के विक्सित भारत के संकल्प को सशक्त करेगा